में। और अगर आप नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। आज हम बात करेंगे, आप फिल्में देखते ही होंगे, आप थिएटर में जाते होंगे फिल्म देखने, तो उसी संबंधित हम आज एक कंपनी है P V R limited, P V R cinemas, और फिल्में रिलीज़ करना इनका मेन व्यवसाय है एग्जीबिशन का। और तो फटाफट हम जान लेते हैं बेसिक चीज़ें। बेसिक में सबसे पहले हम देखते हैं कि इनको सबसे ज़्यादा रेवेन्यू पीवीआर सिनेमा को कहाँ से आता है, क्या करती है कंपनी, जिन लोगों को नहीं पता। मूवी एग्जीबिशन से इनको सत्तानवे पॉइंट एक एक यानी कि करीब करीब सत्तानवे परसेंट से ज़्यादा की इनको रेवेन्यू वहीं से आता है, फिल्में रिलीज़ करना, फिल्मों को प्रदर्शन करना। और मार्केट कैप है छः हज़ार चार सौ अठहत्तर करोड़, एक मिड कैप कंपनी है, डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, दो रुपये पर शेयर के हिसाब से सोलह जुलाई को इन्होंने पे किया था, जैसा कि आप देख सकते हैं। और सेक्टर है इंडस्ट्री, यानी कि लाइफस्टाइल, एंटरटेनमेंट, फैशन, यही सब के अंतर्गत आता है। प्राइवेट हाउस है। और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जो पीवीआर सिनेमा है, अभी आपने कुछ दिनों पहले एक मुकेश अंबानी साहब ने एक स्पीच दिया था jio के कुछ प्रोडक्ट्स के अनाउंसमेंट को लेकर, उनमें एक चीज़ और शामिल थी, अगर आपने नोटिस किया हो कि दो हज़ार बीस के मिड में वो एक ऐसी सर्विस भी वो शुरू कर देंगे कि जो उनके प्रीमियम कस्टमर्स हैं उनको वो फर्स्ट डे फर्स्ट मूवी का आनंद उठा सकते हैं अपने घर पे ही, वो आ, उस पर अपने एल ई डी पे भी, अपने सिस्टम पे भी वो फिल्में रिलीज़ करेंगे ऑनलाइन भी, यानी jio सिनेमा में। सिंपल सी बात है। तो मुझे ऐसा लगा, माइंड में स्ट्राइक किया कि जो ऐसी कंपनियां हैं जो फिल्में रिलीज़ करती हैं, जो थिएटर है जिनके मल्टीप्लेक्सेस हैं, तो उन पे ऑब्वियस सी बात है कि प्रभाव पड़ेगा बहुत। अगर लोग घर पे ही फिल्में देखने लगेंगे तो थिएटर पे कौन जाएगा। जैसे पहले कैसा था, रेडियो बहुत चलता था, टीवी आया तो रेडियो नाम मात्र का रह गया। अब टीवी के बाद जब इंटरनेट आ गया तो टीवी नाम मात्र का रह गया। लोग अपने अपने फेवरेट प्रोग्राम्स यूट्यूब पे या फिर और भी जो भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है, चाहे अमेज़ॉन हो, चाहे नेटफ्लिक्स हो, चाहे रोज़ नाउ हो, चाहे इंडिया टाइम्स हो, जितने भी, चाहे बालाजी ऑल्ट हो, तो इन सब के अपनी एप्लीकेशंस हैं, jio सिनेमा हो, तो इस तरीके से लोग उन पे अपने फेवरेट प्रोग्राम्स देखते हैं। थिएटर में बहुत कम लोग जाते हैं, या फिर लोग वेट करते हैं कि जो है इंटरनेट पे फिल्म आ जाएगी तो हम देख लेंगे, या कहीं कहीं पायरेसी भी हो जाती होगी, I don't know, तो उसका भी लोग वेट करते हैं और थिएटर पे नहीं जाते हैं। इंटरनेट से बहुत प्रभाव पड़ा है। और हाई स्पीड इंटरनेट आने के बाद जो घर में ये सुविधाएं मिल जाएंगी तो मुझे लगता है कि लोग आ, शायद ही मतलब तादाद कम हो जाएगी थिएटर में जाने वालों की, तो ऐसी कंपनियों को थोड़ा सा नुकसान हो सकता है।
मेरा ऐसा सोचना है, मैं कोई एक आ, किसी की राय नहीं दे रहा हूँ कि आप भाग जाइए <laughs> इसके शेयर बेच के या, या आप इस पर शेयर ही ना लें या कुछ करिए। ऐसा हो सकता है कि मैं गलत भी हो साबित हो जाऊँ, लेकिन मुझे ऐसा रियलाइज़ हो रहा है कि अगर लोग घर पे फिल्में पहले दिन पहले शो अगर उनको देखने को मिल जाएगी, जो उनके प्रीमियम कस्टमर्स हैं, तो लोग उनके सब्सक्रिप्शंस लेंगे, तो फिर लोग थिएटर कहाँ जाएंगे? जब थिएटर नहीं जाएंगे तो नुकसान किन का होगा? थिएटर मालिकों का। तो इस तरीके से मुझे लगता है कि आने वाले समय में हम लोग अलर्ट रहें कि तीन साल, पाँच साल, दस साल ऐसी कंपनियों को चुने जो है ना किसी कारण से, जैसे टेलीकॉम कंपनियां ध्वस्त हो गई हैं जिन jio आने के बाद से, चाहे आरकॉम हो चाहे भारती एयरटेल हो, जूझ रही हैं, वोडाफोन आइडिया हो, लड़ रही हैं, फाइट कर रही हैं, लेकिन आपको तो पता ही है कि हकीकत क्या है, कहाँ टिक पाएंगी। तो इस तरीके से सिनेमा में भी बहुत सारा चेंज हुआ है, लेकिन पीवीआर अभी बहुत अच्छे पोजीशन पे है और एक इन्होंने अपना मेंटेन किया हुआ है रेपुटेशन और बहुत अच्छे इनके फंडामेंटल भी हैं, इनकी अपनी स्क्रीनिंग्स हैं। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि और भी jio गीगा फाइबर आने के बाद इन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ जाए और उनके रेवेन्यू में भी पड़ जाए, तो फिर स्टॉक प्राइस में भी प्रभाव पड़ेगा, रिटर्न में भी प्रभाव पड़ेगा। तो इस तरीके से कुछ बेसिक चीज़ें हम जानेंगे। और मार्केट कैप है देखिए छः हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़ की एक मिड कैप कंपनी है। करंट प्राइस इसका तेरह सौ तिरासी रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है। आज शनिवार, आज मार्केट बंद है और आज डेट है सत्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस। और जो इनका साल का लो था दस सौ अट्ठानवे और हाई था अठारह सौ तैंतीस और आज का जो भाव है तेरह सौ तिरासी। स्टॉक का जो पी है वो तैंतालीस है और return on equity nineteen point two two है। बुक वैल्यू है दो सौ सत्तर की और रिटर्न ऑन इक्विटी है फिफ्टीन परसेंट के आसपास। सेल्स ग्रोथ है एटीन परसेंट से ज़्यादा की। फेस वैल्यू अभी भी दस रुपये की है। तो ये हैं इनके कुछ। और अगर हम आ, क्वार्टर के रिजल्ट्स देखते हैं, चलिए हम दूसरी साइड पर देख लेते हैं। हाँ, प्रमोटर्स के पास जो है बीस परसेंट के आसपास है और एफ I I इसमें मेजॉरिटी शेयर होल्डिंग पे है, इंडिविजुअल पाँच परसेंट के आसपास है। तो इस तरीके से जो मार्च उन्नीस और जून उन्नीस के क्वार्टर रिजल्ट्स थे, तो नेट सेल्स में इनको फाइव परसेंट से ज़्यादा की जो है अपसाइड है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी सेवेंटी थ्री परसेंट से ज़्यादा की अपसाइड है, लेकिन ब्याज थोड़ा सा बढ़ा है, यहाँ पे डाउन साइड है। लेकिन शुद्ध लाभ जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पे पैंसठ परसेंट की गिरावट है। और इसी प्रकार ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी ट्वेल्व परसेंट यानी पौने तेरह परसेंट के आसपास की अपसाइड है, ये अच्छी अच्छी बात है। वहीं अगर हम ईयर ऑन ईयर यानी साल दर साल देखते हैं कंसोलिडेटेड नेट रेवेन्यूज, देखिए यहाँ पे नेट सेल्स में छब्बीस परसेंट ज़्यादा की अपसाइड है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी एक सौ तीन परसेंट से ज़्यादा की अपसाइड है, लेकिन इंटरेस्ट बढ़ा हुआ है, ब्याज वगैरह ज़्यादा पे करना पड़ रहा है और नेट प्रॉफिट शुद्ध लाभ में सत्तर परसेंट की गिरावट है, मार्जिन में करीब करीब बारह परसेंट के आसपास अपसाइड है, ये अच्छी चीज़ है। तो इस तरीके से इनके अगर हम रिटर्न भी देखते हैं, पिछले दस सालों में रहे ग्यारह सौ पच्चीस परसेंट के आसपास, पाँच सालों में दिए एक सौ चौदह, यहाँ पे काफ़ी कम हो गया। चार सालों में तिहत्तर परसेंट के आसपास और तीन सालों में सोलह, दो सालों में चार परसेंट मतलब फोर पॉइंट वन वन और एक साल में करीब सात परसेंट के आसपास। और लगातार पिछले जनवरी से यहाँ पे लाल का निशान है। तो आ, आ यहाँ पे जनवरी से लेके अभी तक ईयर टिल डेट से कोई रिटर्न नहीं है इस पीवीआर कंपनी ने दिए हैं। तो बस यही एक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाह रहा था दोस्तों कि हम कोई ऐसे कंपनी में पैसे इन्वेस्ट करें समझदारी, क्योंकि हमें मेहनत का जो हमारा पैसा है उसका रिटर्न मिलना चाहिए भाई। क्योंकि समय समय पर कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कुछ कंपनियों में जिन पे हम ध्यान नहीं देते लंबे समय के लिए कि कुछ गवर्नमेंट की तरफ से गाइडलाइन आ जाए, आर बी आई की तरफ से गाइडलाइन आ जाए, या पीवीआर सिनेमा में जैसे इंटरनेट की तरफ से इंटरनेट ऑफ थिंग्स, बहुत सारी चीज़ें क्रांति उसमें भी आने वाली है, अभी देखते हैं उसका क्या परिवर्तन होने वाला है। तो सिनेमा को लेकर थोड़ा सा मैं सशंकित था और लोग घर पे ही अगर देखने लगेंगे तो थोड़ा थिएटर वालों को नुकसान होगा, तो कितने लेवल तक जा सकती है ये बात, ये भी देखने वाली बात होती है। तो इस तरीके से अगर कोई बिस्किट बनाने वाली कंपनी, आटा बनाने वाली कंपनी है, तो भाई उनके तो माल तो बिकते ही रहेंगे, लोग खाना पीना थोड़ी ना छोड़ देंगे। एंटरटेनमेंट हो सकता है कि आप एक बार फिल्म ना देखें, आपका मूड नहीं हुआ कि चलो यार थिएटर नहीं जाते, हम घर पे ही कोई प्रोग्राम देख लेंगे, इंटरनेट पे कोई अपना किसी को आप फॉलो करते हैं उसका आपने प्रोग्राम देख लिया, या फिर अमेज़ॉन या फिर नेटफ्लिक्स पे देख लिया। बहुत सारे फ्रेंड्स थिएटर में भी जाते हैं, लेकिन कभी कभी होता है ज़रूरी नहीं है क्योंकि खाना पीना आपको ज़रूरी है। तो कुछ ऐसी कंपनियों में पैसे इन्वेस्ट करें जिनसे आपको पक्का रिटर्न मिले अच्छी कंपनियों से। लेकिन ऐसी चीज़ों में जहाँ पे भविष्य में कुछ चेंजेस बहुत भयानक होने वाले हैं, तो इस तरीके से थोड़ा सा डरे भी आप, है ना। तो मैं किसी कंपनी के अगेंस्ट या कुछ ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, ये मेरा अपना पर्सनल व्यू है, मेरा एक शंका थी जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, और मैं कोई राय नहीं दे रहा हूँ या कोई आपको मशवरा नहीं दे रहा हूँ कि आप ऐसा कर लें या वैसा कर लें। तो मैंने इसके फंडामेंटल भी बता दिए। कंपनी तो फ़िलहाल अच्छी है, डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, लेकिन थोड़ा सा अभी एक साल से इनको जो है नेट प्रॉफिट में लगातार गिरावट है, क्वार्टर क्वार्टर में भी और ईयर ऑन ईयर भी डिविडेंड पे करती है, तो बढ़िया कंपनी है। बाकी आप अपनी सूझबूझ से अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा ज़रूर करें कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले। Thank you for watching this video दोस्तों।